आपने लोगों को दिन की शुरुआत चाय से करते हुए देखी होगी, लेकिन क्या आपने कभी सुना है एक बकरा भी चाय का दिवाना हो सकता है? जी हाँ, मत्य प्रदेश के बुराहनपुर जिले में एक बकरा ऐसा भी है जो चाय का शौकीन है यहां एक ताज राजा चाय सेंटर काफी चर्चा में है आखिर क्यों चर्चा में है यह चाय सेंटर? तो ये देखिए, इस दुकान पर बकरा चाय पीने आया है, ये बकरा रोज यहाँ चाय पीने आता है दुकान बाले किसे फ्री में चाय भी पिलाते हैं और ये बकरा बड़े चाहों से चाय पीता है इस अनोखी बकरे को देखकर लोग हैरान रह जाते हैं और उसका वीडियो बनाने लगते हैं बता दे कि रोज चाय पीने के बाद इस बकरे का नाम चाय वाला बकरा पड़ गया है और ये बकरा अब इलाके की पहचान बन चुका है बकरे के मालिक अब्दुल हामीद ने कहा कि मैं इस बकरे को बचपन से पाल रहा हूँ इसकी उम्र चार साल है जब मैं इस बकरे को बाजार में घुमाने ले जाता था और खुट चाय पीता था तो इस बकरे ने भी मेरे साथ चाय पीना शुरू कर दिया पिछले एक साल में इसे रोज ताज राजा चाय सेंटर पर चाय पिलाने के लिए ले जाता हूँ खास बात ये है कि ये बकरा घर पर चाय नहीं पीता सिर्फ इसी दुकान की चाय इसे पसंद है इस चाय वाली की कहानी वाकई दिल्चस्प है ये दिखाता है कि जानबर भी कुछ अनूकी आदितें और पसंद रखते है बुराहनपुर का ये चाय वाला बकरा अब लोगों के लिए आकरशन का केंदर बन गया है और लोग इसे देख कर अपनी हसी नहीं रोक पाते लोकल इटीन के लिए बुराहनपुर से मोहन धाकले की रिपोर्ट